राधे राधे दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए बहुत अच्छी जानकारी लेकर के आए हैं। अभी जैसे बारिश का मौसम चल रहा है तो जगह जगह पर काई बैठ जाती है। तो आपको पता ही होगा कि काई जो है वो चाइना और भूटान में खाई जाती है। वहाँ के जो मनुष्य होते हैं वो काई को ख़रीद करके खाते हैं, क्योंकि इसमें एक ऐसी सूक्ष्म जीवाणु पैदा हो जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। लेकिन हम इंडिया में इसे खा तो नहीं सकते, लेकिन इससे एक बहुत बेहतरीन fertilizer बना करके तैयार कर सकते हैं। अभी अगर आप इसे देते हैं तो आपको पौधे में और कुछ देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपके फूलों का साइज छोटा हो गया है, कलियां नहीं बन रही है, तो ये सब प्रॉब्लम दूर होती है। इसे बनाने के लिए हम आपको संपूर्ण जानकारी देते हैं। जैसे कि देखिए, मेरा बाल्टी है, तो मैं क्या करती हूँ कि बारिश के पानी को स्टोर करके रखती हूँ। बारिश का पानी में बहुत अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन, फास्फोरस होता है, जिससे हमारी पत्तियाँ जो है लस ग्रीन होती है। आप देखते होंगे कि बारिश का पानी पड़ते ही हमारा पौधा का कलर और अच्छा ग्रीन हो जाता है और पौधे में कोई भी बीमारी रहती है तो वो चली जाती है, पौधा फिर से रीग्रोथ करने लगता है। इसीलिए मैं बारिश का पानी को स्टोर करके रखती हूँ। बारिश का पानी को स्टोर करके रखने से आप देखेंगे कि बाल्टी में काई पनप जाता है, तो उस काई को हमें फेंकना नहीं है। उसी काई से आज हम आपको fertilizer बना करके दिखाएंगे। सो, अगर आपने भी बारिश का पानी स्टोर करके रखा है, बाल्टी में काई जम गई है, तो उस काई को आप रगड़ रगड़ के साफ़ करके काई को फेंक देते हैं। लेकिन आज से मत फेंकिएगा, गार्डनिंग के शौकीन है तो अपने पौधे में यूज़ कीजिएगा। ये देखिए, ये मैंने एक कटोरी काई बाल्टी से ही खखोर के निकाला है। बाल्टी से खखोर के निकाला है। अगर आपके घर के आंगन में काई बैठ चुकी है तो वहाँ से आप खखोर के निकाल सकते हैं, या फिर जहाँ पर भी आपका पानी स्टोर होता है, पानी जमा रहता है, तो वहाँ पे ऑब्वियसली काई जमना श्योर है, तो वहाँ से आप खखोर सकते हैं। ऐसे आपकी वो जगह भी साफ़ हो जाएगी और वो पौधे के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो इसमें एक सूक्ष्म जीवाणु पैदा हो जाते हैं और एक तरीके से बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं जो हमारे पौधे को रीग्रोथ करने में बहुत मदद करते हैं। कलियों का साइज को बढ़ाते हैं, फूलों का साइज को भी बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये बाल्टी जो देख रही है, इसी से मैंने काई को निकाला। देखिए, बाल्टी से आपको काई साफ़ लगेगी और इसमें पानी है। काई को निकाल करके इसमें मैंने पानी डाल दिया। अब इसी में मैं आपको fertilizer भी बना करके दिखाऊंगी। तो मैं काई का पनपने का वेट करती हूँ कि काई जब पनपेगा तो मैं अपने पौधे में उसे यूज़ करूँगी। ये बिल्कुल आजमाया हुआ तरीका है, इसलिए मैं आपके साथ इसे शेयर कर रही हूँ। लेकिन इसके साथ साथ आपको और इसमें देना है सरसों खल्ली। दोस्तों, अगर आप नर्सरी जाएंगे और पूछेंगे नर्सरी वालों से कि आप पौधे में क्या डालते हैं जिससे आपके फ्लावरिंग इतनी बड़ी होती, इतना कलर उभर कर आता है, वो नहीं बताते, लेकिन वो अपने पौधे में सरसों खल्ली डालते हैं। मैंने बहुत रिसर्च किया है इसके पीछे, बार बार जाके पूछती हूँ तो वो लोग नहीं बताते, लेकिन पूछताछ से पता चला है कि ये लोग सरसों खल्ली का इस्तेमाल करते हैं पौधे में जल्दी फूल खिलाने के लिए।
सरसों खली बहुत फ़ायदेमंद मानी जाती है। तो मैं तीन दिन पहले यहाँ पे एक लीटर पानी में सरसों खली को डाल करके फुला दी थी। इसे भी मैं आज काय वाले पानी में इस्तेमाल करूँगी काई के साथ। ये हमारे पौधे को विकास को बढ़ाएगा, कलियों के साइज को बढ़ाएगा, कलियाँ आने में हेल्प करेगा, पौधे से कोई भी बीमारी है उसे दूर करेगा। पौधे के लिए एक खाना है ये एक तरीके से। जैसे आप कोलकाता जाएंगे तो वहाँ पे केचुआ जो है किलो के भाव से बिकता है। वहाँ पे केचुओं को मछली का चारा दिया जाता है या फिर बेचा जाता है पेड़ पौधे के लिए। तो इस तरीके से आप काय का इस्तेमाल कीजिए और सरसों खली का इस्तेमाल कीजिए। मैं एक बाल्टी पानी में यहाँ पे इस्तेमाल की थी और सरसों खली अच्छे से मिला लिया है। मिलाने के बाद इसे डायरेक्ट इसी तरीके से पौधे में दे देना है। पौधे में आपको उस टाइम देना है जब मिट्टी में नमी हो, डायरेक्ट सूखी मिट्टी में नहीं डालना है, क्योंकि सरसों खल्ले का इस्तेमाल ऐसे नहीं किया जाता है, पौधे को ऐसे जला देता है। तो जब भी मिट्टी में नमी हो, सुबह पानी दिए हैं तब शाम को आप इस fertilizer को दीजिए। तो इस तरीके से देखिए मैं यहाँ पे ले ले रही हूँ। अब आप क्वांटिटी सोच रहे होंगे तो क्वांटिटी आपको सौ सौ एम एल देना, यानी कि जितना पॉट में रहे, जितना पॉट में रहे तो सौ सौ एम एल काफ़ी होता है। कितनी भी बड़ी पॉट हो सौ एम एल काफ़ी होता है। बड़ी पॉट है तो आप ज़्यादा दे सकते हैं अपने हिसाब से, जैसे आप पानी देते हैं वैसे ही इसे देना है। तो मैं यहाँ पे अपने यहाँ अपराजिता के पौधे में दे दे रही हूँ। आप देख सकते हो मेरा पौधा कितना लस ग्रीन लगता है और हमेशा मुझे इतने फूल मिल जाते हैं कि सौ डेढ़ सौ रुपया मार्केट में डेली उतना फूल अगर ख़रीद के लाएंगे सौ डेढ़ सौ रुपया लग जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए गुलाब के पौधे में दी हूँ, यहाँ गुड़हल के पौधे में अभी फ्लावरिंग उतना अच्छे से नहीं हो रही थी, इसीलिए मैं अब इस fertilizer को दी हूँ। तो कल से मुझे फ्लावर भी मिलने लगेगी, पौधा रीग्रोथ करने लगेगा। ये देखिए ये मेरा गुड़हल का पौधा इतना छोटा इसमें फूल आया है और इसका कलर भी उतना अच्छा नहीं लग रहा है। अगर इसमें fertilizer दूंगी इसका कलर भी डार्क हो जाएगा और साइज भी बड़ा आने लगेगा। हर कोई देख के चौंकेगा कि क्या पौधे में डालते हैं कि इसका बगिया इतना अच्छा रहता है। मुझसे हर कोई पूछते भी है, मैं सबको बताती हूँ, मेरे वीडियो सब देखते हैं, जानकारी लेते हैं। यहाँ पे देखिए मेरा गुलाब का पौधा है, साइज देखिए कितना छोटा हो गया। ये देसी रोज़ है, ये बहुत बड़ा खिलता है, खिलता था पहले, कली भी बना हुआ है, लेकिन अभी इसका साइज छोटा हो गया है। अगर आप पौधे को बेहतरीन खाना नहीं देंगे, बेहतरीन fertilizer नहीं देंगे तो आपको फूल भी देखने को नहीं मिलेगा। धीरे धीरे ग्रोथ करना भी ये बंद कर देता है। तो आप ये बना के दीजिए और मैं डेली अपडेट देती रहती हूँ कि मैं क्या fertilizer अपने पौधे में देती हूँ, तो वीडियो को डेली देखा करिए। तो इस तरीके से देखिए ये मेरा अमरूद का पौधा है, इसे मैंने लास्ट ईयर लगाया था, बीज से मैंने तैयार किया है और अब मैं इसका वेट कर रही हूँ कि ये जल्दी से पकेगा और खाऊंगी, क्योंकि ये मेरा मेहनत है इसमें। ये मेरा अमरूद का पौधा मैंने खुद लगाया था। सो फ्रेंड्स, आपको जानकारी थोड़ी भी अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर दीजिएगा।